हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर, जहां पर हम आप सभी तक भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड जो भी रिक्रूटमेंट निकल कर आता है उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से डिस्कस करते हैं। हम इस वीडियो के माध्यम से आज ये डिस्कस करेंगे प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर रेगुलर सीटों पर आए हुए एक वैकेंसी के ऊपर, जहाँ पर वेरियस डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। हम वीडियो में देखेंगे, हम वीडियो में समझने का प्रयास करेंगे कि यहाँ पर कौन-कौन से पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, एप्लीकेशन फ़ीस और फॉर्म को अप्लाई करने का जो यहाँ लास्ट डेट रखा गया है, उन सभी चीज़ों को हम वीडियो में डिटेल्स में समझेंगे। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ताकि ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेशन हम अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं वो आप तक समय पर पहुंचता रहे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन निकल कर आया हुआ है सेंट जेवियर यूनिवर्सिटी, जो कि कोलकाता में एस्टेब्लिश्ड है और रिक्रूटमेंट जो है वो फैकल्टीज़ पोजीशन के लिए है। यहाँ पर टीचिंग से रिलेटेड नोटिफिकेशन 22 मार्च 2024 को रिलीज़ किया गया था इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर जो फॉर्म मांगे जा रहे हैं उससे संबंधित जो इम्पोर्टेंट डेट्स है उसमें आप देख सकते हैं इस फॉर्म का लास्ट डेट 15 अप्रैल 2024 का रखा गया है और रिसिप्ट या प्रिंट आउट को डाउनलोड करने का डेट जो है 18 मार्च तक का दिया गया है। यहाँ पर प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर तीनों पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। जैसे कि अगर आप उस जेवियर बिजनेस स्कूल्स के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पोस्ट मांगे गए हैं। मैनेजमेंट का सब्जेक्ट है और स्पेशलाइजेशन जो है वो बिजनेस एनालिसिस का है। क्वालिफिकेशन जो यहाँ पर मांगे गए हैं उसमें बैचलर्स आप लोगों का फर्स्ट क्लास मांगा गया है, साथ ही साथ जो आपका बैचलर्स है वो 50% मार्क्स के साथ पास आउट यहाँ पर मांगे गए हैं। वहीं पीएचडी आप लोगों के पास हो या हो, साथ ही साथ 2 इयर्स का आप लोगों के पास टीचिंग से रिलेटेड एक्सपीरियंस मांगे गए हैं। नेट सेट, स्लेट या सेट से संबंधित प्रोफेशन में आप लोगों ने एक्सपीरियंस अचीव किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं फॉर्म अप्लाई करने के लिए। जो सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही है असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर, उसमें सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ की सैलरी है। एकेडमिक पे लेवल टेंथ का यहाँ पर रखा गया है। आप लोगों को असिस्टेंट प्रोफेसर लॉ में भी यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन सेम है और सैलरी भी यहाँ पर सभी की सेम है। प्रोफेसर के लिए आप लोगों के आप लोग प्रोफेसर के लिए यहाँ पर जो पोस्ट मांगा जा रहा है उसमें कॉमर्स में यहाँ आप देख सकते हैं प्रोफेसर का पोस्ट है। वहीं जो क्वालिफिकेशन है सेम क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगे गए रखे गए हैं जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए क्वालिफिकेशन होते हैं। लेकिन यहाँ पर आप लोगों के पास टेन ईयर्स का टीचिंग, रिसर्च या फिर इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस आप लोगों से मांगे जाएंगे। और जो सैलरी और जो सैलरी यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है वो एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ की सैलरी है। वहीं एसोसिएट प्रोफेसर में भी कॉमर्स के लिए रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं।
और एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ रुपये यहाँ पर आपकी सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर कॉमर्स में भी यहाँ पर पोस्ट निकल कर आया हुआ है। Faculties of art and social studies से भी रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। इसमें प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर तीनों के लिए रिक्रूटमेंट मांगे गए हैं। आप प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर साइकोलॉजी में पोस्ट मांगे गए हैं। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर मास कम्युनिकेशन, इंग्लिश और साइकोलॉजी से रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर इंग्लिश सब्जेक्ट में रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। सैलरी आप लोग वहाँ से चेक कर लें, सेम सैलरी रखी गई है, चेक कर लें। उसके बारे में हमने ऊपर डिस्कस किया था। सेंटर फॉर लैंग्वेज स्टडीज़ में भी यहाँ पर पोस्ट मांगे जा रहे हैं, जिसमें आप, आ, full time contractual faculty members के रूप में वर्क कर सकते हैं। यहाँ पर बिजनेस कम्युनिकेशन के का पोस्ट रखा गया है। वहीं पार्ट टाइम यहाँ पर कॉन्ट्रैक्चुअल फैकल्टीज़ मेंबर्स का पोस्ट है, जिसमें बंगाली, हिंदी के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। क्वालिफिकेशन यहाँ पर चेक कर लें और जो सैलरी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जा रही है उसमें बिजनेस कम्युनिकेशन में पचपन हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है। वहीं अगर आप पार्ट टाइम पोस्ट पर वर्क कर रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है। अपर एज लिमिट जो यहाँ पर रखा गया है उसमें पैंतालीस साल आप लोगों का असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, एसोसिएट प्रोफेसर के लिए पचास साल और प्रोफेसर के लिए यहाँ पर पचपन एज लिमिट रखा गया है। तो आपकी तो आप यहाँ से एज लिमिट को चेक कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स के ऊपर हमने ऊपर ही बात कर लिया कि कौन सा डेट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, जिस डेट तक आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करना है। तो आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इस यूनिवर्सिटी में जो लास्ट डेट को आप प्रिंट आउट अपना करेंगे फॉर्म अप्लाई करने के बाद जो फाइनल प्रिंट आउट रहेगा उसे आप लोगों को स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्ट्री या फिर कुरियर के माध्यम से इसे आ, सेंड कर देना है अपना फाइनल प्रिंट आउट जो इनका ये एड्रेस दिया गया है इस एड्रेस पे। और ये करना आप लोगों को ज़रूरी है क्योंकि अगर आप लोग इनके एड्रेस पर अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो सेंड नहीं करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ज़रूर से सेंड कर लें। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.